Good morning class twelfth, welcome to your business studies class. बेटा आज हम चैप्टर सिक्स की रिवीजन करेंगे, functions and principles of management. यहाँ चैप्टर फाइव प्लस सिक्स दोनों चैप्टर मिला के ही दस नंबर के थे, मैंने आपको पहले भी बताया था। तो यहाँ से या तो सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है या वन मार्क्स का। वहाँ से सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन मैंने आपको फिफ्थ चैप्टर के लास्ट वीडियो में कराए थे। अब हम इस चैप्टर से देखते हैं सिक्स मार्क्स के कौन कौन से क्वेश्चन प्रिपेयर कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन तो हमारा यही बनता है, write any six features of scientific management. इसका कोई भी आंसर देते हुए आप ये चीज जरूर नोटिस में डालोगे कि साइंटिफिक प्रिंसिपल्स आर या principles of scientific management are given by Fayol. इससे आपके पेपर की प्रेजेंटेशन काफी अच्छी हो जाती है। और राइटर्स के नाम को थोड़ा डार्क करके बोल्ड लेटर्स में देना। सेकंड क्वेश्चन इसमें बनता है write principles of scientific management. सबसे बड़ी मिस्टेक जो बच्चे करते हैं कि प्रिंसिपल्स पूछे जाते हैं और बच्चे यहाँ टेक्निक्स लिख देते हैं, इसके प्रिंसिपल्स या फिर फ्योल के प्रिंसिपल्स लिख देते हैं। जब भी आपसे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पूछे जाएं तो वो हमारे पास ओनली एंड ओनली फोर है, ये याद रखना। फंडामेंटल प्रिंसिपल्स फ्योल के हैं, F for, for fundamental, F for Fayol, उनके चौदह प्रिंसिपल हैं, जबकि scientific management के सिर्फ फोर प्रिंसिपल्स हैं। फर्स्ट है science not rule of thumb. Taylor कहते हैं कि साइंस के रूल, रूल जैसे परमानेंट होते हैं, इसी तरह से जो टेल फ्योल के प्रिंसिपल्स थे वो पुराने हैं, इसीलिए उन्होंने साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पे ध्यान दिया। उन्होंने कहा कि कॉज एंड इफेक्ट में फाइनली रिलेशन रहेगा। हार्मोनी नॉट डिस्कार्ड, टेलर के अकॉर्डिंग इस प्रिंसिपल में उन्होंने क्या कहा है कि मैनेजर और सबॉर्डिनेट या फिर ये लगा लो ओनर एंड एम्प्लॉयज के बीच में, एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉयज के बीच में बहुत अच्छे रिलेशंस होने चाहिए, उन्हें अच्छा वातावरण प्रदान किया जाए, इन सब चीज़ों का ध्यान रखा जाए तो हमेशा सफलता मिलती। कॉपरेशन नॉट इंडिविजुअलिज्म, यहाँ पे इन्होंने मेंटल रिवोल्यूशन पे भी ध्यान दिया है। कॉपरेशन से काम करना चाहिए, कॉपरेशन की भावना होनी चाहिए। And last, development of each and every person to their greatest efficiency and prosperity. तो देखो चाहे फीचर्स हैं उनमें आप अपनी तरफ से थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो, लेकिन मैनेजमेंट के फंक्शंस पांच, इनके प्रिंसिपल्स फ्योल के फोर्टीन और scientific management में चार प्रिंसिपल्स जो ये टेलर ने दिए, इनमें आप अपनी तरफ से कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते।
इसके बाद इनकी techniques, write any six techniques, ये आपको बुक में बहुत ज़्यादा डिटेल से दे रखी है, तो आप इनको बिल्कुल थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करना। फॉर एग्जांपल फंक्शनल फॉरमैनशिप है, इन सबके शॉर्ट नोट्स वन मार्क्स में आ सकते हैं। इसमें रूट क्लर्क है, गाइड क्लर्क है, टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क है, डिसिप्लिन ऑफिसर है, इंस्ट्रक्शन कार्ड, गैंग बॉस, किसी पे भी शॉर्ट नोट पूछा जा सकता है। Standardization of work, standardization of material, standardization of machinery, standardization of cost, तो इन सभी को बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना आपने। इसके बाद सिंप्लीफिकेशन, इस पे अगर शॉर्ट नोट आता है तो आप इसको एक्सप्लेन करोगे, अदरवाइज इसका मुख्य एग्जाम्पल क्या है, सिंप्लीफिकेशन का क्या मतलब है, बेकार के कार्यों को बीच से हटा देना। फॉर एग्जाम्पल आप कपड़े लेते हो तो वहां पे आपको जो साइज मिलते हैं वो इवन नंबर में मिलते हैं, क्योंकि इनको हम थोड़ा सा कम या ज़्यादा इजीली कर सकते हैं, क्योंकि इनके बिल्कुल एकदम परफेक्ट साइज नहीं हो सकते। इसी के उसमें एक इन्होंने यूएस कंपनी का एग्जाम्पल लिया है कि उन्होंने पेपर के डिज़ाइंस को 2000 से 200 पे लेके आए थे। इसके बाद साइंटिफिक स्टडी, स्टडी चार तरह की बताई है इन्होंने, method study, motion study, time study, fatigue study. Short notes आ सकते हैं या फिर इनको टू टू लाइंस में आपको एक्सप्लेन कर देना है। डिफरेंशियल वेज सिस्टम किसने दिया, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेलर ने। इसके अकॉर्डिंग एक दो एक सीमा निर्धारित कर दी जाती है स्टैंडर्डाइज्ड वर्क की, प्रमापित कार्य की। जो व्यक्ति प्रमापित कार्य से अधिक काम करेगा उसे अधिक वेतन दिया जाएगा और जो कम काम करेगा उसे कम वेतन दिया जाएगा। इसके साथ आता है मेंटल रिवोल्यूशन, मतलब हर व्यक्ति को दिल से काम करने के लिए यहाँ तैयार किया जाता, कोई भी व्यक्ति किसी डिसीजन के अपोज में ना जाए। Comparative studies of comparative study में क्या होता है बेटा, सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंस आपको दोनों देने होते हैं, क्योंकि दोनों ने ही प्रबंध के क्षेत्र में काम किया, प्रबंध के प्रिंसिपल्स दिए, तो सिमिलैरिटीज भी हैं। दोनों ने मैनेजरियल प्रबंध की है, समस्याओं को सॉल्व किया है, दोनों ने प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे ध्यान दिया है और गुड इंडस्ट्रियल रिलेशन पे भी दोनों ने ध्यान दिया है। डिफरेंस आपकी बुक में काफ़ी अच्छे से गिवन है, आप बुक से डिफरेंस का क्वेश्चन भी सिक्स मार्क्स का प्रिपेयर कर सकते। वन मार्क्स में कोई भी शॉर्ट नोट आ सकता है, कोई और इंट्रोडक्शन ऑफ टेलर या फिर किसी पे भी शॉर्ट नोट्स।
जैसे हमने फ्योल की इंट्रोडक्शन की थी, इसी तरह से टेलर की भी। इसका फुल नेम क्या है इनका? इन्होंने अपना कैरियर कब स्टार्ट किया था? ये कैरियर स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे एज ए ऑर्डिनरी लेबरर। वो तो डायरेक्ट जो फ्योल थे, कौन थे? इंडस्ट्रियलिस्ट थे।
कंटिन्यू।
उन्होंने कौन सी कंट्री से अपना काम शुरू किया था और इन्होंने किस कंट्री से काम शुरू किया? ये यूएसए की कंपनी थी, मिडवेल स्टील कंपनी से इन्होंने अपना काम स्टार्ट किया था। लेबरर की फॉर्म में छः साल में 1884 में ये वहाँ पे चीफ इंजीनियर की पोस्ट पे चले गए थे। टेलर कंडक्टेड अ नंबर, उन्होंने इस दौरान काफ़ी एक्सपेरिमेंट्स किए जिससे उन्हें पता चला कि एक लेबरर बहुत कम काम कर रहा है जितने वो कर सकता है। इसके बाद उन्होंने बेथेलम स्टील वर्क्स में काम किया 1901 तक और इसके बाद as a private management consultant के रूप में काम किया, तो ये भी क्वेश्चन बनता है। फिर उनकी 1903 में एक बुक आई थी, रिसर्च पेपर आए थे शॉप मैनेजमेंट के नाम से, और 1911 में इनकी बुक आई थी प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। 1950 में इनकी डेथ हो गई थी और बर्थ था इनका 1856 में इनका बर्थ हुआ था। 1878 में इन्होंने कैरियर स्टार्ट किया था as a labourer, simple labourer, और 1884 में ये चीफ इंजीनियर बन गए थे। मेन पॉइंट्स आपने ये सारी चीजें याद रखनी है। और 1911 में ये इनकी बुक आई थी। ओके बेटा, थैंक यू।